अभी हमने अध्ययन किया कि माँ नौ महीने तक बच्चे को पालती है। इसका मतलब है कि माँ का शरीर इसके लिए अनुकूल है। अतः गर्भाशय हर महीने भ्रूण को ग्रहण करने एवं उसके पोषण के लिए तैयारी करता है। इसकी आंतरिक परत मोटी होती जाती है तथा भ्रूण के पोषण हेतु रुधिर प्रवाह भी बढ़ जाता है। भ्रूण को माँ के रुधिर से ही पोषण मिलता है। इसके लिए विशेष ऊतक सहायता करते हैं, जिसे प्लेसेंटा कहा जाता है। यह एक तश्तरी नुमा संरचना है जो गर्भाशय की भित्ति में धसी होती है। इसमें भ्रूण की ओर के ऊतक में प्रवर्ध होते हैं। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। माँ के ऊतकों में रक्त स्थान होते हैं जो प्रवर्धों को घेरे रहते हैं। यह माँ से भ्रूण को ग्लूकोज, ऑक्सीजन एवं अन्य पदार्थों के स्थानांतरण के लिए एक बड़ा क्षेत्र प्रदान करते हैं। इसे भी कॉपी में लिख लें। विकासशील भ्रूण द्वारा अपशिष्ट पदार्थ उत्पन्न होते हैं, जिनको प्लेसेंटा माध्यम से माँ के रुधिर में स्थानांतरण द्वारा हटाया जा सकता है। माँ के शरीर में बच्चे के विकास में लगभग नौ महीने लगते हैं तथा अंत में गर्भाशय के पेशियों के लयबद्ध संकुचन से बच्चे को जन्म दिया जाता है। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। अब सोचिए, अगर अंड कोशिका का निषेचन नहीं हुआ होता तो क्या होता? हम इसके बारे में अगले वीडियो में चर्चा करेंगे।